क्या आपको भी period के दौरान दर्द की परेशानी है? जब जब period आता है तब असहनीय दर्द होता है। कभी कभी आप दवाई ले लेते हैं तो फ़र्क पड़ जाता है, दर्द कम हो जाता है और कभी कभी दवाई लेने से भी दर्द कम नहीं होता है। या कभी कभी आपको दर्द होता है लेकिन आप प्लान कर रहे होते हो तो आप ये सोचते हैं कि इसमें पेन किलर लेना कभी हानिकारक तो नहीं है, तो आप दर्द को सहन करते रहते हैं। तो यहाँ पर यदि आपको भी period के दौरान PAIN हो रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है। period के दौरान होने वाले PAIN को आप अवॉइड मत कीजिए, उसको आप हल्का मत मानिए। कभी-कभी ये period का PAIN इतना ज़्यादा होता है, जानलेवा भी साबित हो सकता है। तो यहाँ पर आपको period का PAIN यदि ज़्यादा मात्रा में हो रहा है, यदि स्पेसिफिक टाइप का PAIN हो रहा है जो हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे, यदि इस तरह का PAIN आपको हो रहा है, इस तरह के सिम्टम यदि आप में दिख रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी वहाँ पे लापरवाह नहीं रहना है, तुरंत ही एक्शन ले लेना है, डॉक्टर को कंसल्ट करना है और आगे सारी चीज़ें फॉलो करनी है। तो फ्रेंड, वीडियो आखिर तक देखना बिल्कुल ना भूलिए और यह वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं। period के दौरान होने वाले PAIN के क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं और यदि आपको PAIN हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए। PAIN के साथ साथ यदि आपको बड़े-बड़े क्लोट्स निकल रहे हैं या फिर आपको ब्राउन ब्लैक कलर का period आ रहा है और period रुक रुक के आ रहा है, उसमें लिक्विड नहीं है, ज़्यादा क्लोट्स है, तो यहाँ पर ये एक खतरे की निशानी है। यदि आपको period के दौरान दर्द के साथ साथ फ्लो में भी ऊपर नीचे हो रहा है और डेज में भी ऊपर नीचे हो रहा है, यानी कि कुछ दिन मिस होके period आ रहे हैं या 20 दिन में period आ जा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको तुरंत ही सोनोग्राफी करवा लेनी चाहिए। आपको ये एंडोमेट्रियोमा का पहला सिम्टम है। एंडोमेट्रियोमा यानी कि हेमरेजिक सिस्ट या चॉकलेट सिस्ट या एंडोमेट्रियोमा या एंडोमेट्रियोसिस हम जिसको बोलते हैं, या फिर एडिनोमायोसिस। यदि आपको इसमें से कोई एक चीज़ भी है तो आपको period में दर्द होगा, period का जो टाइमिंग है उसमें ऊपर नीचे हो सकता है या फिर फ्लो ज़्यादा या कम हो सकता है। तो यहाँ पे हम समझाते हैं एडिनोमायोसिस यानी क्या होता है, हर एक चीज़ को हम एक्सप्लेन करते हैं और उसकी ट्रीटमेंट भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं एडिनोमायोसिस के बारे में। एडिनोमायोसिस क्या है? एडिनोमायोसिस में आपको यहाँ पर हम ये सब बोल सकते हैं कि आपकी जो दीवार होती है, आपकी जो एंडोमेट्रियम लाइनिंग होती है वो थिक हो जाती है और अंदर की तरफ एक्सटेंड हो जाती है, जिसके चलते जैसे ही वहाँ पे period के दौरान आपके यूट्रस की बच्चेदानी का इस तरह से कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होगा, बहुत ही सीवियर दर्द होगा और क्लोट्स भी ज़्यादा निकलेंगे। तो यदि एडिनोमायोसिस है तो आपको सीवियर दर्द हो सकता है और वो सोनोग्राफी से पता चल जाएगा। तो यदि आप सोनोग्राफी कराते हो उसमें एडिनोमायोसिस है तो आपको कभी-कभी डॉक्टर बोलेंगे कि इसकी ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं है या फिर इसके लिए सर्जरी आपको करानी पड़ेगी। तो ऐसी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथी में बहुत ही अच्छी यहाँ पे ट्रीटमेंट है, एक या दो महीने ट्रीटमेंट लेने से आप इससे निजात पा सकते हैं। तो एडिनोमायोसिस में पेट दर्द बहुत ही सीवियर होता है और उसकी ट्रीटमेंट आपको करानी चाहिए, क्योंकि वो अपने आप ठीक होने वाली चीज़ नहीं है। यहाँ पर आपको PAIN सहन करते से कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला।
दूसरी चीज़ है, यदि आपको पेट दर्द ज़्यादा हो रहा है तो आपको पॉसिबल है कि एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है। एंडोमेट्रियोसिस यानी कि जो एंडोमेट्रियम होता है, यानी कि बच्चेदानी की जो लाइनिंग होती है, बच्चेदानी में सीमित ना रह के वो फेलोपियन ट्यूब में और आपकी ओवरी में तक एक्सटेंड हो जाता है, यानी कि ऊपर की तरफ एक्सटेंड होता है। तो यहाँ पे जनरली क्या होता है, एंडोमेट्रियोसिस में दर्द भी ज़्यादा होता है और उसके साथ साथ आपको कभी कभी सिस्ट की दिक्कत भी डेवलप हो जाती है। एंडोमेट्रियोसिस कभी कभी वो एक्सटेंड होकर पेल्विक हो रहा है, यानी कि आपके पेट में तक पहुंच जाते हैं और आपके सारे जो ऑर्गन होते हैं एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं, यानी कि यूट्रस की बाहर की दीवार में या फिर यूट्रस की और आपकी जो पेशाब की थैली होती है वो चिपक जाती है, उसके बीच में वहाँ पे एंडोमेट्रियोसिस डेवलप हो जाता है। आंतों में वहाँ पे चिपक जाती है, वहाँ पे एंडोमेट्रियोसिस डेवलप हो जाता है। ये सीवियर एंडोमेट्रियोसिस का जो एक पार्ट में जो बता रही हूँ आपको, वो सीवियर केसेस में देखने को मिलता है। यदि आप ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो वो एक्सटेंड होता ही जाएगा। तो एंडोमेट्रियोसिस आपको यदि होता है तो आपको पेन ज़्यादा होता है और उसमें क्लोट्स भी ज़्यादा आता है। कभी कभी पीरियड का डेज ऊपर हो जाता है, यानी कि मिस होने लगता है। पाँच दिन मिस हुआ, फिर आपने ध्यान नहीं दिया, दस दिन मिस हुआ, बीस दिन मिस हुआ, या फिर हर पंद्रह बीस दिन में पीरियड आ जाता है। यदि पीरियड के फ्लो में आपको डार्क कलर का फ्लो आता है या गट्ठे ज़्यादा आता है या फिर ब्लैक कलर का फ्लो आता है और डेज ऊपर नीचे हो तो तुरंत ही सोनोग्राफी कराए। और यदि एंडोमेट्रियोसिस आता है तो उसकी ट्रीटमेंट पॉसिबल है होम्योपैथी में, एक या दो महीने में भी वो ट्रीटमेंट पॉसिबल है, तो आप उसको सहन करने की या एक्सटेंड आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, सर्जरी की ज़रूरत नहीं है। और उसी तरह से एंडोमेट्रियोमा डेवलप हुआ है, यानी कि आपकी जो ओवरी है उसके अंदर गांठ बन गई है, सिस्ट बन गई, जिसको हम एंडोमेट्रियोमा या फिर हेमरेजिक सिस्ट बोलते हैं, उस केस में आपको सर्जरी के लिए बोलेंगे। और यदि सर्जरी कराएंगे तो उसकी एक साइड इफेक्ट ये है कि वो अगले ही महीने यदि आप चॉकलेट सिस्ट, एंडोमेट्रियोमा या फिर आप हेमरेजिक सिस्ट की सर्जरी कराते हैं तो अगले ही महीने उससे भी बड़ी साइज़ की सिस्ट आ जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे आपके एक्सटेंड तो हो ही चुकी है। जैसे पीरियड आएगा वो फिर से वहाँ पे ब्लड इकट्ठा हो जाएगा, जमा हो जाएगा और वहाँ पे फिर से सिस्ट बन जाएगी। तो उसके लिए होम्योपैथिक medicine बहुत इफेक्टिव है। यदि आप होम्योपैथिक medicine इन सब के लिए या फिर कोई एक चीज़ के लिए लेना चाहते हैं तो आप हमारी Telephonic appointment बुक करवा सकते हैं, इसकी डिटेल हम आगे आपको बताएंगे। तो यहाँ पर यदि आपको एंडोमेट्रियोमा डेवलप हुआ है तो आपको इस तरह से हमने जैसे बताया वैसे पीरियड में दर्द भी होगा और आपको पीरियड का फ्लो भी ऊपर नीचे हो सकता है, डेज भी ऊपर नीचे हो सकते हैं। चौथा कॉमन रीज़न है dysmenorrhea का, यानी कि सीवियर दर्द का, वो है आपको वहाँ पे अनमेरिड होना। यदि आप अनमेरिड है तो आपको वहाँ पर अभी रिलेशन एक बार भी नहीं रखे हैं तो जो नर्व्स है वो नर्व्स वहाँ पर अभी टूटी नहीं है। जैसे आप रिलेशन रखेंगे नर्व्स होगी वो थोड़ी सी डैमेज होगी, लूज होगी नीचे का पार्ट और आपको वहाँ पर पेन थोड़ा सा कम होगा। लेकिन यदि नर्व पेन बहुत ही ज़्यादा हो रहा है तो उसके लिए बेस्ट medicine है मैगफॉस। मैगफॉस करके जो दवाई होती है वो पीरियड के दौरान, इसमें से हमने जितने भी कोर्स बोले उसके सबके दौरान चाहे कितना भी सीवियर पेन हो मैगफॉस आप लेंगे तो आपका पेट का दर्द कम होना ही है। मेकफोस को किस तरह से लेंगे आप? मेकफोस यदि आपको बहुत सीवियर दर्द हो रहा है तो आप एक आधा कप पानी लीजिए, उसको गर्म कीजिए, उसके अंदर 20 बूंद मेकफोस 200 की डाल दीजिए और हर 15 मिनट में दो चम्मच पानी उसमें से पी लेना है। यदि आपको सीवियर पेन नहीं है, थोड़ा सा बेरेबल पेन है, तो आप मेकफोस 200 के दो बूंद दिन में चार बार ले लीजिए। यदि बहुत ही हल्का फुल्का पेन है तो मेकफोस 200 दिन में दो बार ले लीजिए। इस तरह से सीवियरिटी के अनुसार आप मेकफोस ले सकते हैं। मेकफोस लेने से किसी भी तरह का dysmenorrhea हो वो ठीक हो जाएगा। यदि आपको एडिनोमायोसिस या एंडोमेट्रियोसिस है, उसके चलते आपको सीवियर पेन हो रहा है तो आप बेलाडोना भी ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको वहाँ पे होम्योपैथिक medicine बहुत ही अच्छे से पेन को मैनेज करने में, पेन को सहन करने में हेल्प करता है। और इसके साथ यदि बहुत ही सीवियर पेन हो तो आपको सहन करने की ज़रूरत नहीं है, आप एलोपैथिक medicine भी ले सकते हैं। यदि इसमें से भी कुछ कन्फ्यूज़न है, कुछ क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर हमारी Telephonic appointment बुक करा सकते हैं। Telephonic appointment बुक कराने की सारी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी है, वहाँ पे जाके इतना ही कहना Whatsapp पे मुझे appointment चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो फ्रेंड ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। अभी तक हमें Instagram पे फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि वहाँ पे क्यू एन ए लाइव सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। तो चलो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे स्टेपी, बाय।